हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज की इस वीडियो में हम आपको उन राशि वालों के बारे में बताने वाले हैं जो आपकी राशि से आपसे सच्चा प्यार करती हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं उन व्यक्तियों के नाम के साथ-साथ उनकी राशियां भी बताएंगे जो आपकी राशि वालों से सच्चा प्यार करती हैं। और यदि ऐसे लोग आपको अपनी ज़िंदगी में मिल जाएं तो आपको इनका साथ बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए। दोस्तों, ये कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनका अगर आपके साथ मिल जाए तो आपकी ज़िंदगी स्वर्ग बन जाएगी। आपके जीवन में चल रही जो भी परेशानियां, कष्ट और संकट जो भी आप पिछले काफ़ी समय से झेल रहे हैं वह सब धीरे-धीरे खत्म हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आपका पार्टनर, अगर आपका जीवन साथी इस राशि का है तो यकीन मानिए कि आप सबसे ज़्यादा भाग्यशाली इंसान हैं, क्योंकि दोस्तों ये लोग आपके जीवन में सच्चा प्यार करने के साथ-साथ आप पर सच्चा विश्वास भी करती हैं। इसलिए दोस्तों, आज की यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और ज़रूरी रहने वाली है। इसलिए दोस्तों, आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक बिना स्किप किए ज़रूर देखें, तभी आपको यह वीडियो समझ में आएगी। और दोस्तों, आपसे बस छोटी सी विनती है कि इतनी मेहनत करने के बाद यह वीडियो बनाते हैं, बहुत रिसर्च करने के बाद यह वीडियो आप लोगों के सामने आती है, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय शनिदेव भी ज़रूर लिख दें। इससे भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आपके और आपके परिवार वालों के ऊपर निरंतर बना रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको हम बताना चाहेंगे कि आपके साथ ऐसा अक्सर देखा गया है कि यदि आपका सब कुछ चल अगर चला भी जाए, सब कुछ तहस नहस और टूट बिखर जाए, आप लोग अपना आत्मविश्वास और अपना आत्मसम्मान कभी नहीं खोते। दोस्तों, आप लोग अगर कोई काम करने की ठान लें तो फिर आप लोगों के मन में चैन नहीं बैठते हैं। आप लोग थोड़े जिद्दी किस्म के व्यक्ति होते हैं। आप उस काम को, यानी जो भी काम आपने ठाना है, उसे आप पूरा करके ही छोड़ते हैं। दोस्तों, आपकी राशि वाले जो लोग होते हैं वह अगर किसी से प्यार भी, सच्चा प्यार अगर आपने किसी से करने लगे तो आप लोग इस तरीके से प्यार में पागल हो जाते हैं कि आप अपने पार्टनर की छोटी सी छोटी कोई बात को अपने दिल पर लगा लेते हैं। काफ़ी ज़्यादा इमोशनल भी आपके अंदर होता है।
बहुत ही ज़्यादा आप भावुक किस्म के व्यक्ति होते हैं और छोटी-छोटी बातों को आप अपने दिल से लगा लेते हैं। कुछ बातें तो ऐसे भी होती हैं कि चाह कर भी आप भूल नहीं पाते। दोस्तों, आपके अंदर यह क्वालिटी देखी गई है कि आप लोग किसी भी काम को निस्वार्थ भाव से करती हैं, लेकिन दोस्तों आपको बुरा तब ज़्यादा लगता है जब कोई दूसरा व्यक्ति जिससे आपको अपना समझ कर, जिसे आपने अपना समझा, उसके लिए सब कुछ किया और वही इंसान आपको रिस्पेक्ट ना करे, आपके फीलिंग्स को हर्ट करे और आपको कुछ भी ना समझे और आपको हमेशा नीचा दिखाए या पीठ पीछे आपको धोखा दे। तो ऐसे भी बहुत से लोग हैं जो आपसे अपनी मतलब निकलते ही आपका इस्तेमाल करने के बाद आपको छोड़ देते हैं। यानी कि जब उनका मतलब आपसे निकल जाता है तब वह आपसे किनारा कर लेती हैं। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि किसी से प्यार करना और किसी से प्यार बांटना तो आपकी राशि वालों से सीखना चाहिए कि बिना किसी स्वार्थ से आप कैसे लोगों की मदद करते हैं, लोगों के भला करते हैं। आप बताइए मुझे कमेंट करके, क्या मैं ये सब गलत बोल रहा हूँ? क्या आपके साथ ऐसा सब कुछ नहीं हो रहा है? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और बताइएगा कि क्या आपको लोग धोखा नहीं देते हैं, क्या आप बहुत जल्दी दूसरों की बातों में नहीं आ जाते हैं, ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों, आप लोग, लोगों को तो वैसे तो खुशियाँ बहुत ही कम मिलती हैं, या आप लोगों को खुशियों की कोई कमी नहीं होती है, क्योंकि आपका भगवान ही इतना बड़ा है कि वह आपको सब कुछ देता है। जो भी ज़रूरतें आपकी होती हैं, जो भी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं, वह सब कुछ आपको पहले से ही भगवान ईश्वर दिए होते हैं। लेकिन दोस्तों, प्यार के मामलों में जिसे आप लोग उम्मीद लगाए बैठी हैं, वे लोग ही आपसे किनारा कर लेती हैं। और ऐसा बार-बार नहीं, बल्कि ऐसा एक बार नहीं होता, बल्कि बार-बार आपके साथ ऐसा ही होता है। मानो कि आप लोग प्यार के लिए, सच्चे प्यार के लिए बने ही ना हो। लेकिन दोस्तों, आप ऐसा अपने दिमाग से निकाल दीजिए। आपको मैं जो बता रहा हूँ, आप उसे बहुत ही गौर से देखिएगा, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। आप हमेशा एक जिद्दी व्यक्ति ही इतिहास रचते हैं और आपकी राशि वाले तो जिद्दी से भरी होती हैं। जिंदगी में आपके पास जितनी परेशानियां आए, दुख आए, टेंशन आए, आप अपने हर परेशानियां, हर मुश्किलों का डटकर सामना करते हैं और कभी भी हिम्मत नहीं हारते हैं। आप किसी भी चीज़ को पाने के लिए उम्मीद नहीं, जिद रखते हैं और यही आदत आपको दूसरों से अलग बनाती है। दुश्मनों की चोट तो आप खुशी-खुशी सह लेती हैं, लेकिन आप तब बहुत ज़्यादा टूट जाते हो जब कोई आपका अपना आपको चोट पहुंचाता है। दोस्तों खैर, जो हो चुका सो हो चुका। अब आने वाला समय में आपको कुछ बहुत ज़रूरी चीज़ों का ध्यान रखना है। और दोस्तों उनमें से सबसे ज़रूरी चीज़ यह है, और दोस्तों सबसे पहले जो मैं आपको बता रहा हूँ उसे आप देखिएगा कि आप अब लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं करना है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग हमेशा लोगों को लोग चुना चुनने में गलती कर देते हैं, यानी कि जब डिसाइड करना हो कि किसे अपना बनाना है, किस पे भरोसा करना है, उसी पर आप उसी समय गलती कर देते हैं और बाद में यही गलती आपको पछताने पर विवश कर देती है। तो दोस्तों ऐसे में वह कौन सी राशि के लोग हैं, वह कौन सी नाम के लोग हैं जिनसे आपको जुड़ना चाहिए, जिनसे आपको रिश्ते बनाना चाहिए, जो आपके लिए अच्छा रहेगा। यहाँ पर दोस्तों सिर्फ विवाह की बात नहीं हो रही है, आप अपने मित्र, अपने करीबी मित्र भी, आप अपने मित्र यानी कि आपके करीबी जो लोग होते हैं उन्हें भी आप इस तरीके से अपने जीवन में आगे चलकर चुन सकते हो। इसलिए दोस्तों बिना समय गवाए आपको हम सबसे पहले बता दें कि वह कौन सी राशियां हैं जो आपकी राशि वालों को सबसे ज़्यादा करीब रहते हैं, यानी कि उनसे जुड़ने के बाद आपके जीवन में बहुत ज़्यादा फलदायी रहेगा, वो आपको कभी धोखा नहीं देंगे, यह लोग आपको सच्चा प्यार करती हैं। दोस्तों यहाँ पर हम आपको बता दें कि सबसे पहले जो राशि है वह राशि है मेष राशि। जी हाँ दोस्तों, मेष राशि, यह आप अगर इनके साथ लोगों का विवाह हो जाए, अगर होता है तो यह काफ़ी ज़्यादा अच्छा साबित होता है। यह दोनों ही राशि के लोग मानिए एक दूसरे के लिए ही बने होते हैं। इन दोनों ही राशियों के व्यक्ति को एडवेंचर काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है। इन राशि के लोगों को हर समय साथ में रहना भी काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है। जी हाँ दोस्तों, इन राशियों के लोगों को व्यवहार रोमांटिक होता है। इन राशियों के लोगों में लीडरशिप क्वालिटी होती है, पर इस चीज़ को लेकर इनमें भी कभी अलगाव नहीं होता। यह एक हमेशा एक दूसरे के निर्णय का सम्मान करती है। यह राशियों के बीच एक गजब की ज़बरदस्त ट्यूनिंग देखने को मिलती है। और दोस्तों अगर आप नाम की बात करें तो मेष राशि के ज़्यादातर लोगों का नाम जो होता है वो अक्षर से होता है, यानी कि ए अल्फ़ाबेट से शुरू होता है। ऐसे में दोस्तों मेष राशि और मेष राशि, ये जो मेष राशि है इनके साथ लंबे समय तक वक्त रहना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा रहेगा। अच्छा, यह दोनों आप आपस में खुशी-खुशी रहती हैं। दोस्तों अगली जो राशि है वह है मिथुन राशि। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि मिथुन राशि के लोग एक दूसरे के लिए बेहतर, दोनों बेहतर साबित होते हैं। इन दोनों राशियों में हमेशा कुछ नया करने का जज्बा रहता है। अगर ज़िंदगी में उतार चढ़ाव भी आए तो आप यह हमेशा एक दूसरे का साथ देते हैं, साथ में मिलकर उन सभी परेशानियों का सामना करते हैं। ये दोनों ही राशि के लोग एक दूसरे के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहती हैं। इन राशियों के जातक काफ़ी ज़्यादा सामाजिक होती हैं। अगर हम बात करें नाम की, तो मिथुन राशि में जन्म लेने वाले लोगों का नाम का आरंभ जो होता है वह पहले लेटर यानी कि छ ह होता है, ठीक है, छ और ह। जी हाँ, एक बार फिर हम आपको बता दें कि उनके नाम का पहला अक्षर छ और ह होती है। इन, इस राशि का स्वामी ग्रह बुध है। दोस्तों अगली जो राशि है वह है सिंह राशि। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सिंह राशि के जातकों के अगर साथ आपकी विवाह हो जाए तो यह एकदम परफेक्ट होती है। इन राशियों के जातकों में खास बात यह होती है कि इनका संबंध सकारात्मक ऊर्जा और उत्साह से भरा होता है। किसी भी परिस्थिति में अपने जीवन साथी का, अपने साथी को वह अकेला नहीं छोड़ते हैं। ये राशि के लोग एक दूसरे के प्रति काफ़ी ज़्यादा आकर्षित रहते हैं। इन राशियों के जातकों का आत्मविश्वास बेहद ही पसंद होता है। यह दोनों समय समय पर एक दूसरे को सपोर्ट भी करती हैं। दोस्तों अगर हम बात करें नाम की, नाम किस अक्षर से शुरू होता है, तो सिंह राशि के जो लोग होते हैं उनके नाम का पहला अक्षर जो होता है वह है एम, यानी कि म अक्षर से नाम इनका शुरू होता है। दोस्तों अब आपको जानकारी के लिए बता दें, अब जानकारी होगी कि आपकी राशि वालों का साथ वह कौन सी राशियां हैं जो अच्छे और सफलता में आपका साथ निभाएंगे, कौन सी राशि वाले लोग हैं जो आपको सच्चा प्यार करती हैं। और यदि आप इन राशियों से जुड़ते हैं तो आपकी कहानी जीवन की जो है वो बहुत ही ज़्यादा सुखद होगी, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा। दोस्तों अब बात करते हैं उनकी जिनके विवाह में परेशानी आ रही है, बाधाएं आ रही हैं। दोस्तों बता दें कि जिस युवक या युवती के विवाह में बाधाएं आ रही हैं, रिश्ता टूट जाता हो, तो दोस्तों ऐसे में आप लोग गुरुवार को पीपल के वृक्ष में या केले के पौधे पर आप जल चढ़ाएं। मंगलवार को दोस्तों हनुमान जी को घी मिश्रित सिंदूर चढ़ाएं, ठीक है। और शुक्रवार को किसी भी महिला को इत्र का दान करें। दोस्तों ऐसा करने से विवाह में आपकी आ रही बाधाएं शीघ्र ही दूर हो जाएंगी। यदि आपके वैवाहिक संबंध में परेशानी आ रही है, पति या पत्नी में आपस में मन नहीं रही है, तो ऐसे में दोस्तों आप मंगलवार के दिन व्रत रखकर हनुमान जी की पूजा जरूर करें। हनुमान जी को गेहूं के आटे एवं गुड़ से बने लड्डू का भोग लगाएं। हनुमान जी को शनिवार और मंगलवार को सिंदूर चढ़ाएं।
रामबान सॉरी रामायण के बालकांड का पाठ जरूर करें। ऐसे में आपकी जो भी परेशानियां हैं वह हनुमान जी दूर करेंगे। दोस्तों, अंत में आप लोगों से इतना अनुरोध करेंगे कि आप कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय शनिदेव जरूर लिख दें और वीडियो को लाइक कर दें। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि मैंने जो भी आपको बताया वह आपके जीवन में हो रहा है या नहीं। मिलते हैं आपसे और नई वीडियो में ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय।